सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, हम इस वीडियो के अंतर्गत राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड और NIOS बोर्ड, इस बोर्ड में जो मनोविज्ञान विषय है उसका चैप्टर नंबर 22 पढ़ेंगे। इस पाठ को मैंने पिछले वीडियो के अंतर्गत आधा पाठ पढ़ा दिया है। अब जो बचा हुआ चैप्टर है उसको हम इस, इस वीडियो के अंतर्गत कंप्लीट करेंगे। तो हम पढ़ रहे थे संगठन जगत, कि संगठन जगत क्या होता है, ठीक है, किस किस कार्य क्षेत्र में संगठन की आवश्यकता होती है, संगठन में निवेश है, उत्पाद है, ठीक है, इसके अलावा संगठन में जो पर्यावरण है वो किस तरह से संगठन को प्रभावित करता है, वो हमने पिछले वीडियो में देखा था। संगठन का अर्थ हमने समझा था कि संगठन क्या होता है। तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो उसको आप देखिए ताकि ये चैप्टर आगे का आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो पढ़ते हैं हम आगे इस चैप्टर को। कार्य क्षेत्र में पारस्परिक संबंध। तो जो भी संगठन है, जो भी कार्य क्षेत्र है, उसमें जो पारस्परिक संबंध कैसे है, वहाँ पर कुछ लोग काम करते हैं, जो भी लोग काम करते हैं उनमें आपस में संबंध कैसा है, ठीक है, वो भी एक संगठन को प्रभावित करता है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। अब जैसा भी आपको लग रहा है वो आप लाइक कर सकते हो, ठीक है, लेकिन शेयर ज़रूर करें ताकि अन्य स्टूडेंटों को भी उसका फ़ायदा मिल सके। किसी संगठन में कार्य निष्पादन, यानी निष्पादन का मतलब होता है कार्य को करना, ठीक है, एक लक्ष्य तक उस कार्य को पहुंचाना। किसी संगठन में कार्य निष्पादन अधिकतर अनेक लोगों के योगदान से होता है। तो ये तो हमें पता है, कोई भी संगठन होगा वहाँ पर कार्य करने के लिए अनेक लोग चाहिए, तभी वो अपने उद्देश्य को प्राप्त कर पाएगा वो संगठन। ये एक सामाजिक प्रक्रिया है। सामाजिक क्या है? क्रिया है। वास्तव में किसी भी प्रकार के कार्य के लिए अनेक व्यक्तियों का सामाजिक अंतःक्रिया की आवश्यकता होती है। एक विक्रेता अपने ग्राहकों से, डॉक्टर अपने मरीजों से, पर्यवेक्षक अपने अधीनस्थ कर्मचारियों से, अध्यापक अपने विद्यार्थियों से अंतःक्रिया करता है। अधिकांश कर्मचारी एक या अधिक कार्य समूह के सदस्य होते हैं जहां वे और सहजता से अंतःक्रिया कर सकते हैं। आपसी संबंधों को एक अनुबंध के रूप में देखा जा सकता है। इस अनुबंधों, इन अनुबंधों में निश्चित प्रकार से अंतःक्रिया करने के कई समझौते समाहित होते हैं। हम अनेक व्यक्तियों से अंतःक्रिया करते हैं परंतु उनसे आवश्यक रूप से संबंध नहीं बन सकता। इस सम, एक संबंध केवल तब अस्तित्व में होता है जब हमें उपयुक्त तरीके से व्यवहार करने की विशेष अपेक्षाएं होने लगती है। कार्य के संबंध में कर्मचारी एक दूसरे से अनेक प्रकार के संबंध स्थापित कर लेते हैं। ये संबंध औपचारिक कार्य भूमिका और संस्था के पदानुक्रम में पद दोनों के परिणाम स्वरूप हो सकते हैं। लोग अपने अधिकारी, सहकर्मियों और समन्वय समन्वयक समूह के साथ अंत अंतःक्रिया करनी होती है। तो लोगों ने अपने क्या किया, अपने अधिकारी है, अपने सहकर्मी है, अन्य के अपने साथ के जो काम करने वाले हैं, साथ में उसमें अपने को समवयस्क हैं, अपने हम उम्र के कुछ लोग हैं जिनके साथ काम कर रहे हैं, उनके साथ वो अंतःक्रिया करते हैं, उनके साथ एक अच्छे संबंध स्थापित करते हैं।
प्रवर अधिकारी अधीनस्थ संबंध। अब प्रवर अधिकारी और अधीनस्थ संबंध, ठीक है, तो प्रवर अधिकारी और अधीनस्थ इनके बीच में संबंध कैसा रहेगा? प्रत्येक कर्मचारी को निर्देश और मार्गदर्शन के लिए अपने मालिक के साथ एक संबंध स्थापित करना होता है। तो देखो, प्रत्येक कर्मचारी को निर्देश और मार्गदर्शन के लिए, है ना, अपने मालिक के साथ क्या करना पड़ता है, एक संबंध स्थापित करना पड़ता है। सहायक को निर्णय लेने में भागीदारी होने के लिए स्वीकृति या अस्वीकृति मालिक ही देता है कि जो भी उसका सहायक है वो किस कार्य में, जो भी कर्मचारी है जो मालिक के नीचे काम कर रहा है, मालिक तो वो मालिक ही बताएगा, ठीक है, कि किस तरह को उसको काम को करना है, कौन सा काम उसको करना है, कौन सा काम उसको नहीं करना। ये कार्यभार देता है तो वो वह क्या देता है, कार्यभार, यानी मालिक उसको कार्यभार देता है। कार्य निपुणता का आकलन करता है और मालिक ही करता है कि उस मालिक ये देखता है कि उसने जो कर्मचारी सही तरीके से तरीके से कार्य किया है या नहीं। वेतन वृद्धि निर्धारित करता है तो मालिक ही क्या करता है, वेतन वृद्धि भी करता है और निर्णय लेता है जिसको पदोन्नति कहते हैं। ये पदोन्नति देनी है और निर्णय लेता है कि किसको पदोन्नति देनी, किसको पोस्ट का ऊपर बढ़ाना है, किसको ऊंचा पद उसको देना है। एक कर्मचारी अपने मालिक के साथ किस प्रकार का संबंध रखता है यह पूरी तरह इस बात पर निर्भर करता है कि मालिक किस प्रकार की नेतृत्व शैली को अपना रहा है। इनकी व्याख्या बॉक्स बाईस पॉइंट दो में की गई है। अब हमें यह देखना है कि नेतृत्व शैली, कि मालिक किस तरह की नेतृत्व शैली अपना रहा है और कर्मचारियों से संबंध की प्रकृति कैसी है उसकी। तो पॉइंट दे रखा है कि नेतृत्व शैली और दूसरा है कर्मचारी से संबंध। ये कर्मचारी से संबंध की प्रकृति यानी कर्मचारी के साथ उसका कैसा संबंध है। पहला है सत्तावादी। कौन सी नेतृत्व शैली अपनाता है वो सत्तावादी। प्रबंध निदेशक देता है, प्रबंधन निर्देश देता है या निर्देश देता है और धमकी एवं सजा करके बात को मनवाया जाता है। तो इस सत्तावादी जो नेतृत्व शैली यानी किस तरह का नेतृत्व शैली उस संगठन में है, तो अगर सत्तावादी नेतृत्व शैली है तो उसके अंतर्गत क्या होता है कि जो भी प्रबंधन होता है, जो भी मालिक होता है वो निर्देश देता है और धमकी भी देता है, और अगर अच्छे से उसने कर्मचारी ने काम नहीं किया तो उसको सजा भी दे देता है, कई बार तनख्वाह काट लेना, ठीक है, उसको छुट्टी ना देना, तो इस तरीके से उसको सजा दे देता है, है ना। यह अधीनस्थों को कार्य पूरा करने के लिए आदेशों को क्रियान्वित करने के लिए धमका एवं सजा का प्रयोग करता है। ये एक मार्गीय नीचे की ओर संवाद को समा, समाहित करता है। अगला है पितृसुलभ। तो एक संगठन कैसा होता है, पितृसुलभ, जिसके अंदर नेतृत्व क्षमता कैसी होती है, पितृसुलभ होती है। उसमें क्या होता है, मूल रूप से सत्तावादी लेकिन कर्मचारियों को कुछ स्तर तक भाग लेने की आज्ञा देता है। तो ये मूल रूप से होता तो सत्तावादी है, है ना। जैसे पिता क्या करते हैं, है ना, जैसे कि पिता हमें डांटते भी हैं, अपने अनुशासन में रखते हैं, इसके अलावा कई बार वो हमारी बात को भी मानते हैं, हमें भी कार्य करने, हमें भी अपने विचार को रखने के लिए वो स्वतंत्रता देते हैं। तो ऐसा इसमें है कि मूल रूप से सत्तावादी लेकिन कर्मचारियों के कुछ स्तर तक भाग लेने की आज्ञा देता है। मालिक और कर्मचारियों के मध्य द्विमार्गीय संवाद समाहित करता है।
पुरस्कार और भय दोनों के द्वारा आज्ञा का पालन कराया जाता है। अगर वो अच्छा काम करेगा तो उसको पुरस्कार मिलेगा, गलत काम किया तो उसको दंड भी मिल सकता है, उसको सजा भी मिल सकती है, और सजा वो किसी भी रूप में हो सकती है। अगला है मंत्रणात्मक। आज्ञाएँ निकाली जाती है और लक्ष्यों का निर्धारण कर्मचारियों के सलाह लेने के बाद किया जाता है। कुछ सीमा तक समूह के समूह में कार्य करने से उत्साहित किया जाता है, तो कुछ समय तक उस समूह को समूह को कार्य करने के लिए क्या किया जाता है, उत्साहित किया जाता है। तो ये जो इसमें क्या होगा कि जो भी लक्ष्य हो गया, जो भी कार्य हो गया, वो कर्मचारियों की सलाह से हो गया, कर्मचारियों से भी वो सलाह लेगा, वो मालिक अपने कर्मचारियों से सलाह लेने के बाद ही किसी कार्य को आगे वो करेगा। अगला है सहभागी। लक्ष्यों को प्राप्त करने में कर्मचारियों का पूरा सहयोग होता है और द्विमार्गी वार्तालाप एवं मानक होते हैं। तो इस तरह से एक नेतृत्व किया जाता है, नेतृत्व क्षमता अपनाई जाती है, जिसके अंतर्गत उसका किस तरह से कर्मचारियों के बीच उसका संबंध रहता है। साधारणतः मालिक जितना अपने कर्मचारियों की आवश्यकता और निर्णय को ध्यान में रखता है और जितनी अधिक सहभागी प्रणाली के द्वारा कार्य करता है, उतना ही अधिक उत्पादन और कर्मचारियों में सहयोग होगा और कर्मचारियों की अनुपस्थिति और कम काम के दबाव, काम से गायब होना कम होगा। देखो, जितना अधिक जो मालिक है अपने कर्मचारी की आवश्यकता को समझेगा, निर्णय को ध्यान में रखता है और जितनी अधिक सहभागी प्रणाली के द्वारा कार्य करता है, उतना ही अधिक उत्पादन और कर्मचारियों में सहयोग होता है और कर्मचारी की अनुपस्थिति और काम से गायब होना कम हो जाता है। तो कर्मचारी भी अनुपस्थिति नहीं रहेंगे, काम से गायब नहीं होंगे, ठीक है, और अपने कार्य को ईमानदारी से करेंगे। सहकर्मी और समन्वय समन्वयक समूह से संबंध। हम किसी अन्य की हम किसी अन्य की अपेक्षा अपने सहयोगियों के साथ सबसे अधिक समय व्यतीत करते हैं। कार्य समूह प्रसंग कार्य स्थल पर हमारे अनुभवों को प्रभावित करते हैं। सहयोगियों के संबंध नियमों और कानून के अनुसार औपचारिक रूप से विकसित नहीं होते। साथी समूह के साथ संबंधों के कारण समान रुचि, पसंदगी और नापसंदगी आदि विकसित हो सकते हैं। कुछ कर्मचारी अपने सहयोगियों के ऊपर अधिक निर्भर होते हैं और उन्हें वे अवसर प्रदान करते हैं जिससे वे अधिक सहज सहजता के साथ अंतःक्रिया कर सकते हैं। सहयोगी कर्मचारी को यह अवसर सहयोगी कर्मचारी को यह अवसर भी प्रदान करते हैं कि वह अपने विश्वासों की तुलना दूसरों के साथ कर सके। ये ऐसे होता है कि सर्वप्रथम एक नया कर्मचारी अपने साथी समूह के सदस्यों के साथ उचित व्यवहार के तरीकों को देखेगा। उदाहरण के लिए कर्मचारी अपने साथी समूह से ये सीख सकता है कि मालिक द्वारा पूछने पर भी कंपनी के बारे में कोई भी विचार अपने मालिक के सामने प्रकट करना उचित नहीं है। संगठन के अलिखित नियमों को सीखने के अतिरिक्त साथी समूह कर्मचारियों को एक रास्ता प्रदान करता है। देखो आ, क्या होता है कई बार संगठन है संगठन में कोई नया कर्मचारी लगता है तो उसके जो सहाय जो सहकर्मी होते हैं उनसे भी कोई चीज़ें सीखता है ठीक है। हम किसी नए नए संगठन में लगते हैं हमें उस संगठन के भी अच्छे से कार्य प्रणाली का पता नहीं है तो सीखेगा कहाँ से? अपने सहकर्मी के साथ सीखेगा, सहकर्मी के सहयोग से वो अपने कार्य को आगे बढ़ाएगा, ठीक है। तो इस तरह से वो अपने और वो देखेगा कि क्या तो क्या बात मुझे रखनी चाहिए, क्या बात मुझे नहीं रखनी चाहिए, अपने मालिक के सामने मुझे कैसी बात करनी है, कैसी बात मुझे नहीं करनी है, वो अपने सहकर्मी के साथ कुछ चीज़ें सीखता है जिसमें वे अपनी भावना को व्यक्त कर सकते हैं और वह अपने अधिकारियों के साथ नहीं कर सकते कि कौन सी भावना है जिसको अपने व्यक्त कर सकते हैं और वह अपने अधिकारियों के साथ नहीं भी कर सकते। इस प्रकार ऐसे संबंध कार्य संतुष्टि प्रदान करते हैं और साथ ही संगठनात्मक प्रतिबद्धता को बढ़ाते हैं। एक विचित्र कारक जो पारस्परिक संबंधों को विकसित करना और कार्य की भूमिका को अपनाना संगठनात्मक सामाजिकरण की प्रक्रिया है। अगला संगठनात्मक सामाजिकरण। संगठनात्मक सामाजिकरण उस प्रक्रिया की ओर इशारा करते हैं जिसमें जिसके द्वारा एक कर्मचारी संस्था के अंदर जगह बनाने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशलों को ग्रहण करता है। किसी संगठन में प्रवेश करने से पहले हम जीवन के अनेक अवसरों पर अपने माता पिता अथवा अन्य लोगों द्वारा सामाजिकृत को हो चुके होते हैं, जो बताते हैं कि हमें समाज का सदस्य होने के नाते निश्चित तरह से कैसा व्यवहार करना चाहिए। देखो, हमें जो है समाज के अंदर किस तरह का व्यवहार करना है वो हमने अपने परिवार से, अपने माता पिता से सीख लिया होता है। ठीक है, जीवन की प्रत्येक अवस्था पर हमें परिवर्तनों से अभ्यस्त होना पड़ता है। जीवन की हर अवस्था में हमें क्या करना पड़ता है, कुछ परिवर्तन हमारे व्यवहार में भी करने होते हैं। जब लोग विवाह करते हैं, बच्चे होते हैं, तब भी अपने तालमेल की आवश्यकता होती है, तब भी क्या होता है, हमें तालमेल की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार जब एक व्यक्ति नौकरी शुरू करता है तो उसे सीखना ही पड़ता है कि कैसे अंतःक्रिया करना है और दूसरों से कैसे संबंध बनाकर सामंजस्य स्थापित करना है। ये संबंध संगठन के अंदर स्वीकृत व्यवहार और धारणाओं के बारे में ज्ञान पाने में सहायता करते हैं। किसी कार्य संगठन में प्रवेश करना और प्रवेश करना प्रौढ़ सामाजिकरण के एक महत्वपूर्ण आधार का काम करता है। इस प्रकार का सामाजिकरण मात्र एक घटना न होकर निरंतर होने वाली प्रक्रिया है और वह चलती रहती है। जैसे व्यक्ति एक कार्य की भूमिका से दूसरे में स्थानांतरित होता है, देखो कोई व्यक्ति होता है वो कोई कहीं पर कार्य कर रहा होता है तो उसके कार्य को अगर उस कार्य में वो बेहतर है, अपन कुछ नया नया सीख रहा है, तो वो दूसरे कार्य में भी क्या होता है, स्थानांतरित होता है। उसकी जो पद पदोन्नति होती है, पद उसका बढ़ जाता है या अन्य कई कार्य संगठन में उसको और अच्छी जॉब मिल जाती है, है ना, या एक वातावरणीय स्थिति से दूसरे में जाता है। ये एक द्विमार्गीय प्रक्रिया है जिसमें केवल एक व्यक्ति ही संस्था के मूल्यों, लक्ष्यों और उद्देश्यों को आत्मसात नहीं करता, बल्कि संस्था महिलाएँ और दूसरी अल्पसंख्यक समूह से बनी विविध कार्यशक्ति की आवश्यकता को समझने समझने के लिए तैयार रहना पड़ता है। इस प्रकार एक व्यक्ति और संगठन दोनों ही एक दूसरे की आवश्यकताओं को समझते हैं, क्योंकि प्रत्येक की अपनी अपेक्षाएँ होती है जिन्हें उन्हें निश्चित रूप से पूरा करना होता है। तो जहाँ भी कार्य कर रहा होता है, अगर वो किसी नई स्थिति में जाता है, नई परिस्थिति में जाता है, जैसे कि मान लो उसने अपना जॉब ही चेंज कर लिया, अपनी उस पहले जिस संगठन में काम कर रहा था उस संगठन से अभी वो किसी नए संगठन में चला गया, तो स्थिति उसकी चेंज हो गई, वहाँ का कार्यस्थल चेंज हो गया, तो वहाँ फिर उसको नए अपने सहकर्मियों के साथ समन्वय बना के चलना पड़ेगा। ठीक है, इसी प्रकार संगठन भी अपने संगठन में भी क्या होता है कि वहाँ जो कार्य करने वाले लोग हैं, महिलाएँ हैं, है ना, या कुछ अल्प अल्पसंख्यक समूह है, उनकी कार्य शक्ति की आवश्यकताओं को भी वो समझता है। यह दोनों के बीच एक मनोवैज्ञानिक संविदा दिखाई पड़ती है। यह मनोवैज्ञानिक संविदा लिखित नहीं होती बल्कि साझी समझदारी है और आपसी अपेक्षाओं को पूरा करने की प्रक्रिया में सहायता करती है। अगला है संप्रेषण। सभी परस्पर संबंधों की प्रभावशीलता संप्रेषण की गुणवत्ता पर निर्भर करती है। हम संप्रेषण द्वारा ही अपने विचारों, भावनाओं, संवेदों, संवेगों और अनुभवों को दूसरों के साथ बांटते हैं। किसी संस्था की सहज कार्य प्रणाली के लिए यह आवश्यक है कि संस्था के कर्मचारी आपस में संप्रेषण करने में सक्षम है। तो संस्था के कर्मचारी आपस में क्या हो, संप्रेषण करने के लिए क्या हो, संप्रेषण करने के लिए क्या हो, सक्षम हो। अगला है अभिप्राय। संप्रेषक और प्रापक यानी संप्रेषक और प्रापक के मध्य अभिप्राय के स्थानांतरण को संप्रेषण का आवश्यक अंग बनाता है। ये व्यक्तियों के मध्य समझदारी के लिए संदर्भों का एक समान ढांचा स्थापित करता है। हालाँकि कतिपय मौलिक रूप से रूप के संप्रेषण सभी जीवित प्राणियों के मध्य घटित होते हैं, फिर भी केवल मानव जाति में एक अनोखा अनोखी क्षमता है जिसमें वे संकेतों की सहायता से सूचनाओं को प्रसारित करता है। देखो, मानव जाति क्या करती है, एक उसमें एक अनोखी क्षमता होती है जो सूचनाओं के द्वारा भी क्या करते हैं, अपने बातों को एक से दूसरी जगह पर प्रभावित प्रसारित कर देती है। वो संकेत भौतिक संसार की सामान्य वस्तुओं को इंगित कर सकते हैं, जैसे मेज, किताब, कुर्सियाँ आदि, और ये क्रियाओं को भी इंगित कर सकते हैं, जैसे खाना, पढ़ना, सोना आदि आदि। अमूर्त स्तर पर संकेतों को संकल्पनाओं जैसे बुद्धि, सत्य, योग्यता आदि को भी इंगित करता है। देखो, एक तो संकेत वो होते हैं जो हमें आँखों से दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, दूसरे संकेत वो होते हैं जो कुछ प्रतीक होते हैं, कुछ संकल्पनाएँ होती है जो हमें उस व्यक्ति के साथ रहने से पता चलता है, जैसे उसकी बुद्धि कैसी है, उसकी योग्यता क्या है, वो कैसा व्यक्ति है, ईमानदार वाला व्यक्ति है या नहीं है। मनुष्य द्वारा भाषा का प्रयोग संकेतों को प्रयोग में सबसे मनुष्य द्वारा भाषा का प्रयोग संकेतों के प्रयोग में सबसे विकसित है। संप्रेषण मौखिक या लिखित हो सकता है। ये ये हो सकता है जैसे कैसे अ है दो व्यक्तियों के मध्य, एक समूह में, संपूर्ण संगठन के अंदर या जन समूह के साथ। तो इस तरह से संप्रेषण किया जाता है, ठीक है। ये तो एक वो दो व्यक्तियों के मध्य आपस में बातचीत हो रही है, अपने विचारों का आदान प्रदान किया जा रहा है, एक समूह के बीच में बातचीत हो रही है, संपूर्ण संगठन के अंदर हो रही है या फिर जन समूह को संबोधित कर रहा हो। संगठनात्मक संप्रेषण में कंप्यूटर का प्रयोग हो सकता है।
इस प्रकार संगठन के दृष्टिकोण से मशीनरी और मानवीय संप्रेषण दोनों महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सामान्य संप्रेषण की प्रक्रिया का विस्तार इस पाठ में विस्तार से विवेचित किया गया है। अगला है कार्य क्षेत्र में उत्पादकता और गुणवत्ता। जब संगठन व्यक्तियों की अपेक्षाओं को पूरा करते हैं और उसका लाभ मालिक, कर्मचारी, ग्राहक और स्थानीय समुदायों जहाँ वे परिचालन करते हैं सभी को होता है, तब वे प्रभावशाली समझे जाते हैं। फिर भी जब ये इस प्रभाव के न्यूनतम मानदंड को पार कर जाते हैं तब माना जा सकता है कि उन्होंने उत्कृष्टता प्राप्त कर ली है। कुछ समय के पश्चात उत्कृष्टता प्रतिष्ठा लाती है। कुछ समय के पश्चात उत्कृष्टता क्या लाती है? प्रतिष्ठा। ये तब होता है जब संगठन उच्च कार्य के कारण पहचाना पहचाना या जाना जाता है। उत्कृष्टता को प्राप्त करने के लिए एक संगठन को उत्पादनशील होना चाहिए। देखो, उत्कृष्टता यानी अच्छे कार्य को प्राप्त करने के लिए, अपनी प्रसिद्धि प्राप्त करने के लिए एक संगठन को उत्पादनशील होना चाहिए और उसमें यह क्षमता होनी चाहिए कि वे निवेश को कम से कम मूल्य में उत्पादन में स्थानांतरित कर पाए। संगठन में व्यक्तिगत व्यवहार को दो कारक मिलकर निर्धारित करते हैं, गोचर पर्यावरण की विशेषताएँ और व्यक्ति की स्वयं की विशेषताएँ। गोचर पर्यावरण या वातावरण का विस्तार से पहले ही परीक्षण किया जा चुका है। आइए अब व्यक्तिगत विशेषताओं की भूमिका का परीक्षण करते हैं और यह किस प्रकार कार्य क्षेत्र के उत्पादन, कार्य क्षेत्र में उत्पादन उत्कृष्टता, किस प्रकार से कार्य क्षेत्र में उत्पादन उत्कृष्टता और अंत संगठन की सफलता तथा असफलता को कैसे प्रभावित करती है। जब संगठनात्मक उत्पाद और उत्पादकता का विश्लेषण व्यक्तिगत कर्मचारी की दृष्टि से किया जाता है तब अच्छे कार्य निष्पादन का महत्व स्पष्ट हो जाता है। संगठन के सभी क्षेत्रों में उच्च कार्य निपुणता के वित्त लक्ष्यों को पाने का उद्देश्य और इस प्रकार से उत्पादकता को प्राप्त करना कठिन होता है। कोई भी संगठन सफलता के साथ तब अपने उद्देश्य को प्राप्त कर सकेगा जब प्रत्येक कर्मचारी अपने व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्षम होते हैं। देखो, कोई भी संगठन सफलता तब प्राप्त करता है जब उसके वो तब उद्देश्य को प्राप्त कर सकेगा जब प्रत्येक कर्मचारी अपने व्यक्तिगत लक्ष्य को प्राप्त करेगा। मान लो हर एक संगठन में कुछ कर्मचारी काम कर रहे हैं, हर कर्मचारी कुछ ना कुछ कार्य दे रखा है, कुछ ना कुछ उद्देश्य दे रखा है, कुछ ना कुछ लक्ष्य दे रखा है, वो अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं तो वो संगठन भी क्या करता है, अपने लक्ष्य को प्राप्त करता है। इस प्रकार ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि उन कारकों का पता लगाया जाए जो कि व्यक्ति के कार्य निष्पादन के लिए उत्तरदायी है। अंत में जिनकी, जिसकी प्रतिक्रिया संगठन की उत्पादकता और उत्कृष्टता पर होती है। उत्पादन और उत्कृष्टता, उत्कृष्टता को प्रभावित करने वाले कारक। देखो, उत्पादन और उत्कृष्टता यानी उसकी प्रसिद्धि, उस संगठन की प्रसिद्धि को कौन से कारक प्रभावित करेंगे। नीचे इन कारकों का उल्लेख किया जा रहा है जो व्यक्ति के कार्य निष्पादन और अंत अंततः उत्पादकता को प्रभावित करते हैं। पहला है योग्यताएं, अभिवृत्तियाँ और रुचियाँ।
योग्यता, रुचि और अभिवृत्ति व्यक्ति की उन विशेषताओं जो पर्याप्त अंश तक संगठन में योगदान करने के लिए कर्मचारी को दर्शाती है, की क्षमता का निर्धारण करती है। गुण समय गुण समय के साथ स्थायी हो जाते हैं, जबकि प्रशिक्षण द्वारा कुछ परिवर्तन संभव होते हैं। देखो, गुण तो स्थायी होते हैं, लेकिन उसको उस संगठन में व्यक्तियों को प्रशिक्षण देके, ट्रेनिंग देके कुछ नई नए परिवर्तन उसमें किए जा सकते हैं, नई नई उनको तकनीक सिखाई जा सकती है। यहाँ व्यक्ति के गुणों का संबंध विस्तृत परीक्षण और मापन से न होकर भिन्नताओं के प्रभाव से है, क्योंकि ये संगठनात्मक व्यवस्था में उत्पादकता और उत्कृष्टता को प्रभावित करते हैं। बीसवें पाठ में इसका विस्तृत उल्लेख किया गया है। कर्मचारी की योग्यता, योग्यताएँ, कर्मचारी की योग्यताएँ उत्पादकता और कार्य निष्पादन को अनेक प्रकार से प्रभावित कर सकती है। उदाहरण के तौर पर, उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें तो उदाहरण के तौर पर प्रबंधनात्मक सफलता व्यक्ति की बौद्धिक क्षमताओं से अधिक संबंधित होती है। देखो, अगर प्रबंधात्मक सफलता है तो वो व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता से क्या होती है, अधिक संबंधित होती है। जैसे मौखिक समझ की शक्ति, तर्क करने की योग्यता और स्मृति। वास्तव में यह सुझाया, सुझाव दिया गया है कि संगठनात्मक पदानुक्रम में उच्च स्तर पर बौद्धिक योग्यताएँ प्रबंधनात्मक कार्य निष्पादन के लिए महत्वपूर्ण, यह यह उपयुक्त योग्यताओं वाले कर्मचारियों के और उन्हें पर्याप्त चुनौतीपूर्ण कार्य देने में सहायक होंगे। उच्च बौद्धिक क्षमता के के कर्मचारियों को भाड़े पर रखकर और उनके स्थान पर नियोजन किसी नीरस या दैनिक कार्य में कर, दैनिक कार्य कर देने से उनका कार्य निष्पादन बदल जाता है। देखो, अगर कोई ऐसा कर्मचारी है जो उच्च बौद्धिक क्षमता वाला है, है ना, लेकिन उसको कोई कई बार भाड़े पर देकर, भाड़े पर रखकर और उसके स्थान पर नियोजन किसी नीरस एवं दैनिक कार्य में कर देने से उसका कार्य निष्पादन क्या होता है, बदल जाता है और किसी प्रभाव उत्पादकता पर प्रभाव है और इसका प्रभाव किस पर पड़ता है, उत्पादकता पर प्रभाव पड़ता है। इसके अतिरिक्त उत्पादकता भी कार्य के किसी उपयुक्त व्यक्ति के व्यक्तित्व, शील गुणों और रुचियों पर निर्भर करती है। अगला है भूमिका की स्पष्टता। जिस स्तर के से कर्मचारी अपने कार्य की आवश्यकताओं और उद्देश्यों को समझता है, उतनी शक्ति वे लक्ष्य को प्राप्त करने की गतिविधियों में भी लाएगा। हालाँकि भूमिका की स्पष्टता बढ़े हुए लक्ष्यों के प्रति प्रतिबद्धता, जुड़ाव और उत्पादकता से संबंधित है। ये दोनों भूमिका संबंधित समस्याएँ हैं जो उत्पादकता को कम कर देती है। ये है भूमिका की अस्पष्टता और भूमिका द्वंद्व। देखो, भूमिका की यानी जो भी कर्मचारी है जहाँ पर भी कार्य कर रहा है उसको अपनी भूमिका पता होनी चाहिए कि मेरा कार्य क्या है, मेरा कर्तव्य क्या है, मैं इस का, इस कार्य क्षेत्र में हूँ तो इस कार्य क्षेत्र में मुझे क्या कार्य करना है, है ना। तो अगर वो भूमिका की अस्पष्टता, उसको खुद को ही नहीं पता है कि मुझे क्या काम करना है, ठीक है, भूमिका में द्वंद्व है, कंफ्यूज रहता है कि ये काम मेरा है या नहीं है। तो ऐसे में उत्पादकता क्या हो जाएगी, घट जाएगी उस उस संगठन की। भूमिका की अस्पष्टता तक होती है, तब होती है जब व्यक्ति दो प्रकार की असंगत भूमिका की मांग को मांगों का सामना करता है। उदाहरण के लिए एक कर्मचारी का पर्यवेक्षक सामान बेचने की संख्या में बढ़ोतरी करने को कहता है। देखो, एक कर्मचारी का पर्यवेक्षक है, पर्यवेक्षण यानी उसका जो निरीक्षक है, ऑब्जर्वेशन करने वाला है, वो कहता है कि आपको सामान की, सामान बेचने की संख्या में क्या करनी है, बढ़ोतरी करनी है, लेकिन उसके सहकर्मी वर्तमान स्तर की संख्या में ही उत्पादन करने पर बल देते हैं। इसका सीधा प्रभाव संगठन के उत्पादन पर यहाँ तक पड़ता है कि कर्मचारी की लक्ष्य संबंधी निर्धारित भूमिका दूसरी मांगों के साथ द्वंद्व में आ जाती है। यानी वो कंफ्यूजन हो जाता है कि एक तरफ तो उसका पर्यवेक्षक ये कह रहा है है ना, कि आप सामान बेचने की संख्या में क्या करो, बढ़ोतरी करो, दूसरी तरफ उसके साथी कर्मचारी ये कह रहे हैं, सहकर्मी ये कह रहे हैं कि वर्तमान में जो उत्पादन है, है ना, उसी पर हमें क्या देना है, वर्तमान स्तर की जो संख्या में है में ही उत्पादन करने पर हमें क्या देना है, बल देना है। तथा इसका सीधा संबंध संगठन के उत्पादन पर यहाँ तक पड़ता है कि कर्मचारी की जो लक्ष्य संबंधित निर्धारण, लक्ष्य निर्धारण करने की जो क्षमता है वो उसमें वो द्वंद्व पड़ जाता है कि वो पर्यवेक्षक की बात माने या फिर अपने सहकर्मियों की बात माने। वे संस्थाएँ जो व्यक्तिगत या समूह के लक्ष्यों को संस्थागत उद्देश्यों को समाहित करके पूरा करने का प्रसार प्रयास करती है, वह दोनों प्रकार की मांगों को संतुष्ट करने और द्वंद्वों को कम करने में सहायता करती है। कार्य निष्पादन का वातावरण, उत्पादन बढ़ाने के लिए उस कार्य क्षेत्र के वातावरण की प्रकृति को समझना अधिकारियों के लिए आवश्यक है, जहां लक्ष्य निर्देशित कार्य किया जा रहा है और जहां आवश्यक हो उसके वातावरण में बदलाव लाने में उसे सक्षम होना चाहिए। ये कर्मचारी के प्रयास, कार्य निष्पादन और अंत अंत में उत्पादन और उत्कृष्टता के लिए अधिक उपयुक्त वातावरण निश्चित करेगा। अगला है कार्य क्षेत्र में उत्पादन और उत्कृष्टता को बढ़ाने की रणनीति। अब कार्य क्षेत्र में उत्पादन कैसे बढ़ाया जाए, वहाँ की वहाँ की प्रसिद्धि उत्कृष्टता को कैसे बढ़ाया जाए, उसकी कुछ रणनीति है। कार्य क्षेत्र में उत्पादन और उत्कृष्टता को बढ़ाने और विकसित करने के लिए निम्नलिखित युक्तियाँ उपलब्ध है। पहला है कर्मचारी का चयन और नियुक्ति। दूसरा है प्रशिक्षण और विकास, यानी कर्मचारी का चयन करे, उस संगठन में काम करने के लिए उसी उसको नियुक्ति दे। प्रशिक्षण और विकास, कर्मचारियों का हमेशा ट्रेनिंग करते रहे, प्रशिक्षण उसको देते रहे और उनका विकास करते रहे। कार्य प्रारूप, उनको कार्य का प्रारूप समझाए किस तरह उनको कार्य करना है। कार्य का मूल्यांकन और पुरस्कार, उनके कार्यों का मूल्यांकन करे और साथ में अगर उन्होंने अच्छा काम किया है तो उसको उनको पुरस्कार भी देना चाहिए। एक साथ इस प्रकार की गतिविधियाँ कार्य क्षेत्र में उत्पादन बढ़ाने में पर्याप्त योगदान कर सकती है, जो अंततः संस्था की उत्कृष्टता में योगदान करने का मुख्य कारक है। इनका वर्णन इस प्रकार है। पहला है कर्मचारी चयन और नियुक्ति।
कर्मचारियों का चयन और नियुक्ति। केवल उच्च योग्यता, कौशल स्तर और उच्च प्रारंभिक प्रेरणा स्तर के अभ्यर्थियों का चयन करके और उन्हें उचित कार्य पर लगाकर संस्थाएँ कम से कम कुछ मानव निवेश के प्रारंभिक गुणों को सुधार सकती है, जो कार्य क्षेत्र में उत्कृष्टता का निर्धारण करेंगे। चयन और भर्ती की भर्ती भी, देखो चयन और भर्ती भी कर्मचारियों के, कर्मचारी के सामाजिकरण और प्रशिक्षण का एक और विकल्प हो सकता है। अगर वांछनीय कर्मचारी को चयन और सामाजिकरण के मेल द्वारा सुरक्षित किया जा सके तो यह संस्था की सफलता को सुनिश्चित करेगा। दूसरा है प्रशिक्षण और विकास। प्रशिक्षण क्षमताओं का विकास केवल वर्तमान नौकरी में ही नहीं, बल्कि भविष्य की नौकरी के लिए भी कार्य कर सकता है। वास्तव में प्रशिक्षण कर्मचारियों में एक निवेश है, प्रतिभा बैंक जिसे भविष्य में निकाला जा सकता है। देखो प्रतिभा बैंक क्या है? प्रतिभा बैंक का मतलब ये है कि कर्मचारियों को क्या करना है कि प्रशिक्षण देना, है ना। उस अब जो वो जैसे कि कोई भी संगठन होता है उसमें व्यक्ति नौकरी कर रहा होता है ना, तो उसको क्या दे, प्रशिक्षण दे, नए नए कार्यों को करने के लिए उसको ट्रेनिंग देते रहे, है ना। जैसे मान लो पहले बैंकों में काम होता था, बैंकों में कैसे काम होता था, पहले लिखा पढ़ी का काम होता था, सारे जो खाते वगैरह भैयों में लिखे जाते थे, लेकिन आज उसमें काम कैसे होने लग गया, आप कंप्यूटर का सारा काम हो चुका है। तो जो पुराने कर्मचारी है जिन्होंने बेचारों ने कभी भी कंप्यूटर का उपयोग नहीं किया, उन्होंने भैयों में ही काम किया है, आज उनको क्या दिया गया, प्रशिक्षण दिया गया, है ना, तो उनकी उत्पादकता बढ़ी है, है ना, तो उनका प्रतिभा बैंक निकल के सामने आया, यानी उनमें प्रतिभा तो थी, वो उस काम को सीखे, वो कंप्यूटर को चलाना सीख गए, है ना, उनमें ये प्रतिभा थी, लेकिन उस प्रतिभा को क्या करा, निखारा कैसे, प्रशिक्षण देके, उनको ट्रेनिंग देके उनके अंदर की प्रतिभा को निखारा गया। तो ऐसे ही हर कर्मचारी को, हर संगठन अपने कर्मचारी को नए नए प्रशिक्षण देता रहे, ट्रेनिंग देता रहे। कर्मचारियों के प्रशिक्षण कार्यक्रम के विभिन्न प्रकार हो सकते हैं, जिसमें सूचना प्रस्तुतिकरण तकनीकी जैसे स्टडी, भूमिका निर्माण और ऐसे अन्य ही कार्य भी उसमें प्रशिक्षण में हो सकते हैं। अगला है कार्य रूप, कार्य का प्रारूप। उत्पादन और उत्कृष्टता पर कार्य प्रारूप का प्रभाव द्विरूपी है। साधारणतः विविधता की मात्रा, स्वायत्तता, जिम्मेदारी, प्रतिपुष्टि और कार्य की पहचान को बढ़ा बढ़ाकर या कार्य की पूर्णता, कार्य निष्पादन को सुधारा जा सकता है। तब महत्वपूर्ण बात है कि दोनों व्यक्तियों और संस्थाओं को कार्य को पुनः प्रतिरूप करते समय शक्ति, सामर्थ्य और लक्ष्यों को समझना आवश्यक है। चौथा है कार्य निष्पादन का मूल्यांकन और पुरस्कार। अंत में कर्मचारी के व्यवहार को निर्देशित और पुरस्कृत करने के अनेक तकनीक हैं। कार्य निष्पादन का मूल्यांकन और पुरस्कार प्रणाली का उचित प्रयोग इनमें से दो है। अब ये पाठगत प्रश्न दे रखे हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है आपने क्या सीखा। संगठन वह सामाजिक इकाई है जिसे किसी निश्चित उद्देश्यों के लिए बनाया जाता है। एक खुली व्यवस्था होने के कारण संगठन को पर्यावरण से प्रतिपुष्टि मिलती है और वह पर्यावरण की अपेक्षाओं और चुनौतियों को पूरा करने के लिए आवश्यक कदम उठाता है।
संगठन की अनेक प्रकार से सह व्यवस्था है, जैसे लक्ष्य सह व्यवस्था, तकनीकी सह व्यवस्था, प्रबंधकीय सह व्यवस्था, निर्माणात्मक सह व्यवस्था और मनोवैज्ञानिक व्यवस्था, मनोवैज्ञानिक सह व्यवस्था। संगठन वातावरण विशेषताओं का समूह जो संस्था की व्याख्या करता है और इसे दूसरे संगठनों से अलग करता है। ये विशेषताएं समय के साथ दृढ़ हो जाती है और संस्था के सदस्यों के व्यवहार को प्रभावित करती है। संस्था की यथास्थिति वातावरण की प्रकृति को कई कारक निर्धारित करते हैं। इनमें संस्थागत संरचना, तकनीकी, बाह्य पर्यावरण और प्रबंधनात्मक नीतियाँ भी सम्मिलित है। पारस्परिक संबंधों की प्रभावशीलता संप्रेषण पर निर्भर करती है। उत्कृष्टता पाने के लिए एक संस्था को उत्पादक होना चाहिए और निवेश को कम खर्चे के साथ उत्पादन में बदलने में सक्षम होना चाहिए। अगला है उत्पादन और उत्कृष्टता को प्रभावित करने वाले कारकों में योग्यता, अभिवृत्ति और रुचि, भूमिका की स्पष्टता और कार्य निष्पादन का वातावरण सम्मिलित है। कार्य क्षेत्र के कार्य क्षेत्र में उत्पादन बढ़ाने की कार्यनीति में कर्मचारी चयन और नियुक्ति, प्रशिक्षण और विकास, कार्य का प्रारूप, कार्य निष्पादन का मूल्यांकन और कार्य सम्मिलित है। तो इस प्रकार से आपके पूरे पाठ का शॉर्ट में यहाँ पर एक सारांश के रूप में दे रखा है। तो उम्मीद है कि आपको ये पाठ समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये पाठगत प्रश्न है जिसका हम पाठों के प्रश्नों का भी वीडियो बनाना शुरू कर रहे हैं। चार पांच पाठों के वीडियो हमने डाल चुके हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।